आप कंटेंट क्रिएटर हैं तो आपने इस तरह की RGB lights ज़रूर देखी होंगी, या फिर अगर कई लोग मैंने ऐसा देखा है कि घरों के अंदर जो है ब्यूटिफिकेशन के लिए इस तरह की RGB lights का जो है इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये काफ़ी एक तो चीप आती है, प्लस इससे आपका रूम का डिज़ाइन या अगर आप किसी तरह की भी जो है फ़ोटोग्राफी वगैरह करते हैं तो उसका डिज़ाइन काफ़ी बेस्ट हो जाता है। इसके अंदर जो है बहुत सारे एक्चुअली कलर अवेलेबल होते हैं, लेकिन समस्या तब आती है जब इसका remote ख़राब हो जाता है, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये लाइट सिर्फ जो है ब्लिंक करती रहती है और सारे कलर एक्चुअली जनरेट करती है, जैसे अभी कर रही है एक्चुअली ग्रीन, रेड, लाइट, सारे तरह के कलर एक्चुअली जनरेट करती है। अभी अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो remote है एक्चुअली आप देख सकते हैं कि मैं सारे बटन ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन ये जो काम नहीं कर रहा है। ये देखिए कोई भी बटन काम नहीं कर रहा है, क्योंकि हमें जो है हमेशा सारे कलर नहीं चाहिए। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि आपको कोई पर्टिकुलर कलर चाहिए, लाइक वाइट चाहिए या ब्लू चाहिए, तो ऐसे में remote का काम करना ज़रूरी है। इसके अंदर जो है मैंने देखा प्रॉपर सेल वगैरह लगा हुआ है, चार्ज भी है, लेकिन ये प्रोडक्ट जो है चाइनीज़ प्रोडक्ट होते हैं, काफ़ी चीप होते हैं, डेढ़ सौ दो सौ रुपये में आ जाते हैं। तो इसलिए इनके जो रिमोट्स वगैरह हैं ये बिल्कुल भी नहीं चल पाते। इनकी जो क्वालिटी है एक्चुअली मैं आपको दिखाऊं तो काफ़ी एक्चुअली लो होती है। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके RGB LED lights का अगर remote काम नहीं कर रहा है तो आप कैसे आप इसको जो है fix कर सकते हैं, प्लस आप इसका यूज जो है कंटिन्यू रख सकते हैं। इसके लिए जो है आपको मार्केट में जाके इसको ठीक करवाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं आपको इसके ऊपर पचास या सौ रुपये खर्च करने की ज़रूरत है नया बाय करके। डायरेक्टली आपको जो है अपने Mobile फ़ोन के अंदर जाना है, लेकिन आपके Mobile फ़ोन के अंदर एक चीज़ होनी चाहिए और वो है इंफ्रारेड ब्लास्टर, जो कि इन रिमोट्स के अंदर भी आपने देखा होगा यहाँ पे जो होता है इंफ्रारेड ब्लास्टर। एक्चुअली इस तरह का इंफ्रारेड ब्लास्टर या तो आपके फ़ोन में होना चाहिए या फिर 3.5 mm जैक के इंफ्रारेड जो ब्लास्टर हैं पचास रुपये में आपको मार्केट से मिल जाते हैं। लेकिन अब आप बोलोगे यार पचास रुपये में या सौ रुपये में तो ये मिल जाएगा, लेकिन आप उस इंफ्रारेड ब्लास्टर का इस्तेमाल सिर्फ RGB के लिए ही नहीं, आप अपने घर में एसी है, टीवी है, सेट टॉप बॉक्स है या और भी कई तरह के मल्टीपल डिवाइसेस जो कि एक इंफ्रारेड से जो है कनेक्ट हो सकते हैं, यूज हो सकते हैं, आप वो सारे काम ले सकते हैं। मेरा फ़ोन जो है माइका है तो इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट जो है I R available है, तो मुझे जो है कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। डायरेक्टली जो है प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पे आप लिख सकते हैं R G B remote, R G B light remote, R G B L E D light. तो देखिए बहुत सारे ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे अलग अलग तरह के। मैंने एक्चुअली जो है वो इंस्टॉल किया जिसके आ, सबसे ज़्यादा डाउनलोड थे, यानी कि टेन लाख प्लस थे, तो मैंने ये एक्चुअली इंस्टॉल कर लिया है। डायरेक्टली इसको ओपन कर लेते हैं। जैसे आप इसको ओपन करते हैं तो बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस देखिए देखने को मिल रहा है जैसा कि इस हार्डवेयर के अंदर है। सारे ऑप्शंस वही हैं, और कमाल की बात यह है कि आपको कुछ भी कॉन्फ़िगर नहीं करना है, डायरेक्टली जैसे आप स्टार्ट करते हैं आप बटन प्रेस करके इससे काम लेना स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए आपको एक छोटा सा डेमो मैं दिखा देता हूँ। अभी फॉर एग्जांपल मुझे ऑफ करना है तो ऑफ के ऊपर मैं क्लिक करूँगा, ऑफ हो जाएगा। ऑन के ऊपर क्लिक किया, ऑन हो गया। अभी मुझे सिर्फ वाइट लाइट चाहिए, ये देखिए सिर्फ वाइट लाइट, तो इसने इस तरह की लाइट जो है दी है। मुझे ब्लू चाहिए तो जो भी बटन हैं आप देख सकते हैं सारे बटन प्रॉपरली काम कर रहे हैं। जो भी फंक्शनैलिटी लाइट उस remote के अंदर हमें देखने को मिलती है। इंटेंसिटी आपको लाइट की कमियां ज़्यादा करनी है, देखिए यहाँ से मैं इसकी इंटेंसिटी भी जो है वो बढ़ा सकता हूँ। कम करनी है डायरेक्टली इस बटन का यूज़ करके आप इंटेंसिटी को भी जो है कम कर सकते हैं। तो सारे ऑप्शन जो आपको एक remote के अंदर देखने को मिलते हैं सेम वही आप अपने एंड्रॉयड या आईओएस Mobile के अंदर भी कर सकते हैं। बस आपको एक पचास रुपये का जो इंफ्रारेड ब्लास्टर का 3.5 mm का जैक, या फिर अगर आपके पास आईफोन है तो उसके अलग से जो जैक आते हैं वो सिर्फ आपको बाय करने हैं, या फिर अगर आपके पास मेरे जैसे एम आई का फ़ोन है या हुआवेई की कोई स्पेसिफिक फ़ोन है जिनके अंदर ऑलरेडी I R आता है, तो ऐसे में आपका काम हो जाएगा। प्रीवियस की कुछ वीडियोज़ में भी मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अगर फॉर एग्जांपल आपको अपने घर के अंदर अगर कोई और आइटम भी जो एक्सेस करने हैं तो वो भी आप सारे आइटम यहाँ से देखिए एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपके पास इंफ्रारेड ब्लास्टर का कोई भी जो है कनेक्टर है, जैसे टीवी है, सेट बॉक्स है, एसी है, फ़ैन है, स्मार्ट बॉक्स है, डीवीडी प्लेयर है, प्रोजेक्टर है, कैमरा है, सारे आइटम आप यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपके पास एक IR Blaster अवेलेबल है तो। तो आज की वीडियो में जो है सिर्फ इतना ही। अगर आपको किसी और तरह की ट्रिक्स चाहिए, कोई और तरह का वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।